नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज से हम एक नई सीरीज़ शुरू कर रहे हैं हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्नों की। इस सीरीज़ में मैं आपको पीजीटी हिंदी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न करवाऊंगी। सिर्फ प्रश्न ही नहीं करवाऊंगी बल्कि हम उन्हें यहाँ विस्तार से करेंगे। ये प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप रहेंगे, लेकिन फिर भी हम इनके प्रत्येक भाग को विस्तार से यहाँ पर वर्णित करेंगे या प्रत्येक भाग की हम विस्तार से यहाँ पर चर्चा करेंगे, ताकि जो भी आपके टेट एग्ज़ाम आने वाले हैं, चाहे वो पंजाब से है, राजस्थान से है या हरियाणा से है, यूपी से है, सभी प्रकार के टेट एग्ज़ाम को आप क्रैक कर पाएँ और क्रैक ही ना कर पाएँ अपितु हिंदी के सभी प्रश्नों का आप बहुत अच्छे से उत्तर दे पाएँ। इसीलिए मेरा ये प्रयास रहेगा कि मैं इस सीरीज़ में उन प्रश्नों को लेकर आऊँ जो या तो बार-बार रिपीट हो रहे हैं या जिनके आने की संभावना अधिक रहती है। तो आइए हम यहाँ पर आज इसका पहला भाग प्रारंभ करते हैं। देखिए, यहाँ सबसे पहला प्रश्न मैंने लिया है, हिंदी साहित्य के आरंभिक काल को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा है? देखिए, हिंदी साहित्य का जो आरंभिक काल है उसको आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने वीर गाथा काल कहा है। और रामचंद्र शुक्ल एक अकेले ऐसे आचार्य हैं जिन्होंने काल की विशेषता के आधार पर या उसकी प्रवृत्ति के आधार पर काल का नामकरण किया है। यहाँ पर आरंभिक काल को क्या कहा है? वीर गाथा काल। अच्छा, आदिकाल किसने कहा? ये मुझे लगता है कि आपको पता होगा, नहीं भी पता है तो मैं आपको बता देती हूँ। आदिकाल कहा है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आरंभिक काल को आदिकाल कहा है। चारण काल की अगर हम बात करें तो चारण काल कहा है,
चारण काल कहा है ग्रियर्सन ने। अच्छा, संधि चारण काल किसने कहा? रामकुमार वर्मा ने। लेकिन यहाँ चारण काल पूछा गया है तो चारण काल किसने कहा है? ग्रियर्सन ने। लेकिन इसी के आगे अगर संधि लगा देंगे तो संधि चारण काल किसने कहा है? रामकुमार वर्मा ने। सिद्ध सामंत काल ये कहा है राहुल सांकृत्यायन ने। तो सिद्ध सामंत काल किसने कहा? राहुल सांकृत्यायन ने। तो यहाँ हमें एक प्रश्न मिला कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आरंभिक काल को क्या कहा, उसका उत्तर हमने देखा वीर गाथा काल। लेकिन इसके साथ साथ हमने तीनों जो इसके और पॉइंट थे उनको भी विस्तार से किया। अगर आप इसी प्रकार करेंगे तो एक प्रश्न के साथ हमें चार प्रश्नों के उत्तर हमें यहाँ मिल रहे हैं। दूसरा हमारा प्रश्न है, निर्गुण भक्ति काव्य का प्रमुख कवि कौन है? देखिए, निर्गुण भक्ति हम सब जानते हैं कि निर्गुण भक्ति काव्य का प्रमुख कवि कौन है? कबीरदास। बहुत ही आसान सा प्रश्न है, लेकिन इसमें सूरदास, तुलसीदास और केशवदास कौन सी काव्यधारा के कवि हैं? ये तीनों ही, जब ये निर्गुण के हैं तो तीनों किसके हुए? तीनों ही सगुण काव्यधारा के कवि हुए। और सूरदास किसके उपासक हैं? सूरदास कृष्ण के उपासक हैं। तुलसीदास और केशवदास किसके उपासक हैं? ये श्री राम के उपासक हैं। राम भक्ति धारा से जुड़े हुए कवि हैं। इसके बाद हमारा आगे प्रश्न है, आंचलिक रचनाएँ किससे संबंधित होती है? देखिए, आंचलिक यानी अंचल विशेष से, अंचल क्या? क्षेत्र। तो आंचलिक रचनाएँ किससे संबंधित होती है? क्षेत्र विशेष से संबंधित रचनाओं को आंचलिक रचनाएँ कहा जाता है। लोक जीवन से जुड़ी हुई रचनाएँ या एक किसी विशेष जो एरिया या क्षेत्र होता है उसके बारे में अगर किसी रचना में वर्णन किया जाए या वहाँ की घटना को लिया जाए तो उसे क्षेत्र विशेष से जुड़ी हुई तो उसे क्या कहते हैं? आंचलिक रचनाएँ उन्हें कहा जाता है। इसके बाद है संस्कृति के चार अध्याय किसकी रचना है? देखिए, संस्कृति के चार अध्याय किसकी रचना है? रामधारी सिंह दिनकर की। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और कई बार ये पेपर में पूछा जा जा चुका है कि संस्कृति के चार अध्याय, संस्कृति से जुड़े हुए कौन है? राम। राम किसके वाहक हैं? संस्कृति के। कौन सी संस्कृति के? भारतीय संस्कृति के। तो हम इसको जोड़ कर कर सकते हैं कि राम भारतीय संस्कृति से जुड़े हुए देव हैं और इसीलिए हम क्या पढ़ते हैं? संस्कृति के चार अध्याय हम पढ़ते हैं, तो इसको जोड़कर हम इससे कर सकते हैं। आगे हमारा प्रश्न है, अशोक के फूल निबंध संग्रह के रचनाकार कौन है? अशोक के फूल, इनके इसका क्या उत्तर रहेगा? इसका उत्तर रहेगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी का एक बहुत ही प्रसिद्ध निबंध है अशोक के फूल। फूल कितने प्रकार के पसंद है अशोक को? हजार प्रकार के। तो आंसर उत्तर क्या हुआ? हजारी प्रसाद द्विवेदी। आगे हमारा प्रश्न है, हिंदी साहित्य के इतिहास के सर्वप्रथम लेखक का नाम। देखिए, हिंदी साहित्य का इतिहास जो सबसे पहले लिखा गया वो लिखा गया फ्रेंच भाषा में और उसके लेखक कौन है? गार्सा द तासी। जॉर्ज ग्रियर्सन ने भी लिखा, लेकिन इन्होंने कौन सी भाषा में लिखा? इन्होंने लिखा अंग्रेजी भाषा में। अंग्रेजी भाषा में हिंदी साहित्य का इतिहास इन्होंने लिखा। शिव सिंह सेंगर, शिव सिंह सेंगर ने लिखा शिव सिंह सरोज। ये हिंदी का दूसरा महत्वपूर्ण साहित्य का ग्रंथ है जो शिव सिंह सरोज इन्होंने लिखा। नाम आगे वही रहेगा, शिव सिंह सरोज। ये हिंदी साहित्य का दूसरा महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कौन सा ग्रंथ लिखा? आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण लेखक हैं। इन्होंने हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ लिखा जो कि बहुत प्रसिद्ध है और अभी भी हम इस ग्रंथ को पढ़ रहे हैं और हिंदी साहित्य के इतिहास को जानने के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण इनका ग्रंथ माना जाता है। इसके बाद है, अतीत के चलचित्र किसकी रचना है? अतीत के चलचित्र, अतीत के चलचित्र रचना है महादेवी वर्मा की। महादेवी वर्मा छायावाद की महत्वपूर्ण कवित्री हैं या छायावाद के चार आधार स्तंभों में से एक मानी जाती हैं महादेवी वर्मा, और इन्हीं की रचना है अतीत के चलचित्र। हिंदी साहित्य की बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है अतीत के चलचित्र। तो आज हम इतना ही करेंगे। उम्मीद करती हूँ कि ये जो एक छोटी सी वीडियो मैंने बनाई है ये आपके लिए उपयोगी सिद्ध हो। बहुत बहुत धन्यवाद।